हरियाणा के टोचन किंग nishu deshwal की मौत से उनके फॉलोअर्स में मातम है। हर कोई उनके बारे में जानना चाहता है कि आखिर nishu deshwal इस जोखिम भरे खेल की रील अपलोड करके कितना पैसा कमा लेता था। सबसे पहले बता दें कि nishu deshwal ने 27 सितंबर 2015 को यूट्यूब अकाउंट बनाया था और 8 जनवरी 2017 को उसने पहली वीडियो अपलोड की थी। सात साल के दौरान nishu deshwal ने स्टंट और tractor टोचन की एक हज़ार उनहत्तर वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की है। इस चैनल पर यदि वीडियो से मिले कुल व्यूज की बात की जाए तो वो दो सौ छियानवे मिलियन से भी अधिक है। अगर इन आंकड़ों के आधार पर अनुमान लगाया जाए तो उनकी कुल आमदनी करीब चार करोड़ रुपए से भी अधिक बताई जा रही है। उनकी सबसे पॉपुलर वीडियो tractor टोचन की ही है और उस पर करीब ढाई करोड़ व्यूज है। वहीं इसके अलावा इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी मिलियन में सब्सक्राइबर है।
अब कोटा और सीकर जाने की जरूरत नहीं। पिछले 30 साल के श्रेष्ठ अनुभव से लाखों डॉक्टर और इंजीनियर बनाने के बाद कोटा का प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान अब महेंद्रगढ़ में भी। कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए 29 फरवरी, ग्यारहवीं और प्री फाउंडेशन के विद्यार्थियों के लिए 28 मार्च से नया बैच प्रारंभ, केवल लिमिटेड सीट के साथ। अधिक जानकारी के लिए अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें।
जिनसे भी nishu deshwal अच्छी कमाई करता था। बताया यह भी जा रहा है कि निशु के पिता पर लाखों रुपए का कर्ज था, जिसको nishu deshwal ने स्टंट के माध्यम से रील बनाकर चुकता किया था। परिवार में फिलहाल सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अब एक बार फिर से उनकी मौत के बाद संकट छा गया है। निशु स्टंट करने के लिए सबसे अच्छी जगह यमुना की तलहटी को मानता था। यही कारण था कि वो अपने गांव कुराड़ से करीब तीन किलोमीटर दूर जाकर गांव तामसाबाद में यमुना की तलहटी में स्टंट करता और वीडियो बनाकर अपलोड करता। निशु एक महीने में करीब पंद्रह वीडियो अपलोड कर देता था और इंस्टाग्राम पर भी रील की भरमार रहती थी। इन सात साल में उनके काफी फॉलोअर भी हो गए थे और उनके स्टंट और टोचन की वीडियो काफी पसंद की जाती थी। उनकी मौत की सूचना मिलने के बाद लोगों को एक बार तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये घटना सही भी है, क्योंकि tractor ड्राइविंग में उनको काफी माहिर बताया जाता था। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो कृपया इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और नई अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हरियाणा के टोचन किंग nishu deshwal की मौत से उनके फॉलोअर्स में मातम है। हर कोई उनके बारे में जानना चाहता है कि आखिर nishu deshwal इस जोखिम भरे खेल की रील अपलोड करके कितना पैसा कमा लेता था। सबसे पहले बता दें कि nishu deshwal ने 27 सितंबर 2015 को यूट्यूब अकाउंट बनाया था और 8 जनवरी 2017 को उसने पहली वीडियो अपलोड की थी। सात साल के दौरान nishu deshwal ने स्टंट और tractor टोचन की एक हज़ार उनहत्तर वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की है। इस चैनल पर यदि वीडियो से मिले कुल व्यूज की बात की जाए तो वो दो सौ छियानवे मिलियन से भी अधिक है। अगर इन आंकड़ों के आधार पर अनुमान लगाया जाए तो उनकी कुल आमदनी करीब चार करोड़ रुपए से भी अधिक बताई जा रही है।